हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? सो फ्रेंड्स, aaj ke is video का टॉपिक है, आप सबके बहुत से कमेंट्स आ रहे थे तो मैंने सोचा एक video सेपरेटली आपके लिए बना देती हूँ। आप लोग पूछ रहे थे कि मैम ठंडियों का टाइम है तो बच्चे की किस तेल से हम मालिश कर सकते हैं, कौन से तेल से बच्चे की मालिश करने से फ़ायदा मिलेगा। तो aaj के video में मैं आपको यही बता रही हूँ कि आप ऐसे कौन से तेल हैं जिनकी ठंडियों में आप अपने बच्चे की मालिश कर सकते हैं। तो video आप सबके लिए हेल्पफुल है, तो video को पूरा देखिएगा। और चैनल को अगर आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो इसी तरीके के डेली video देखने के लिए चैनल को जरूर SUBSCRIBE करके रखें, पास में जो घंटे है उसको भी दबा कर रखें। तो चलिए aaj का video स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, बच्चे की मालिश के लिए सबसे पहला तेल जो है वो है सरसों का तेल। ठंडियाँ हैं तो सरसों के तेल से क्या फ़ायदा है कि आप उसमें और चीज़ें ऐड करके उनको पका कर भी बच्चे की मालिश कर सकते हैं। जैसे कि सरसों के तेल में आप लहसुन डाल सकते हैं, अजवाइन डाल सकते हैं, मेथी डाल सकते हैं। तो इससे तेल अच्छा खासा बन जाता है जो कि आपके बच्चे को पूरी सर्दियों भर सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी दिक्कतों से बचाएगा। तो अगर आप भी अपने बच्चे को पूरी सर्दी, सर्दी जुकाम, खांसी से बचाना चाहते हैं तो आप सरसों के तेल में लहसुन, मेथी, अजवाइन डाल के उसको पका के और हल्का गुनगुना तेल जब हो जाता है तो उस तेल से बच्चे की आप मालिश करें डेली। इससे बच्चा ठंडी से भी बचा रहेगा। दूसरा, आप डाबर लाल तेल से भी बच्चे की ठंडियों में मालिश कर सकते हैं, क्योंकि ये तेल भी गर्म होता है, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए ये तेल भी ठंडियों में आपके बच्चे के लिए बिल्कुल अच्छा है और आप डाबर लाल तेल से बच्चे की अपनी सर्दियों में मालिश कर सकते हैं। इसके बाद तीसरा तेल है फिगारो, जिसको मतलब कि जैतून तेल जो होता है वो, तो आप जैतून के तेल से भी बच्चे की सर्दियों में मालिश कर सकते हैं। ये तेल का इस्तेमाल ठंडियों में करने से बच्चे के लिए कोई भी दिक्कत नहीं होती है। इसके बाद चौथा तेल है तिल का तेल। तिल के तेल से भी आप बच्चे की मालिश कर सकते हैं, लेकिन जैसे आप सबको पता है कि तिल के तेल की जो तासीर होती है बहुत ज़्यादा गर्म होती है, इसलिए अगर आप अपने बच्चे की तिल के तेल से मालिश करना चाहती हैं या कर रही हैं ऑलरेडी, तो आपको ध्यान देना है कि वीक में केवल तीन बार ही आपको तिल के तेल से बच्चे की मालिश करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो बच्चे को स्किन पर रैशेज़ वगैरह, लाल दाने वगैरह हो सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें, तिल के तेल से अगर मालिश करना चाहती हैं आप तो वीक में केवल तीन बार करें, इससे ज़्यादा आप ना करें। सो फ्रेंड्स, मैंने जो आपको चार तेल बताए हैं उनमें से आप कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं अपने बच्चे की मालिश करने के लिए सर्दियों में। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं आप सबसे अगले video में, तब तक अपना ध्यान रखिए और देखते रहिए ऐसे ही Reshu's baby care. Bye bye.